हेलो दोस्तो अगर कोई वेक्ति लेफ मसीन से जुड़ा हुआ है या फिर वो टेकनिसियन है आई टी पढ़ाई कर रहा है या डिप्लोमा पढ़ाई कर रहा है तो उसको लेफ मसीन का थ्री जो चोक एंड फॉर जो चोक के बारे में जानकारी होगी बट वो लोग कंफ्यूज इस जगा हो जाते कि थ्री जो चोक बहतर है या फोर जो चोक बहतर है कौन सा अच्छा है कौन से टर्निंग करने के लिए कौन सा जो हमें लगाना चाहिए ठीक है ना तो आज हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं कि थ्री जो चोक बहतर है या फो तो लेट स्टार्ट पहले थ्री जो चोक सेटिंग्च आप आफ वर्क इजई क्या होता है कोई वी जोब को हम विह Kane उका सके हैं करना है जोब का अंदर में की स्टैस्ष्ट होनी के इसको हम लोग जब एक जोको टाइट करते हैं तो दो इस ओ Yuk Ly setting हो जाता है कोई भी job में ठीक है ग्रिपिंग पावर लेकिन हाँ इसका gripping power जो है टाइटनेस जो है वो कम मात्रा में होता है कम मात्रा में पकड़ता है क्योंकि ये automatically कीनो जो tight होता है depth of cut completely less इसका depth of cut हम लोग इसमें ज्यादा नहीं दे सकते हैं करने के दोरान ठीक है ना हेवियर जोब्स केंनोट भी टर्न इसमें लोग ज्यादा भारी भर कम जोब टर्न नहीं कर सकते हैं छोटा मोटा जोब किया फिर कोई प्रोडक्शन ले थे उसमें लोग त्रीजो चोक लगा करके फटा-फट जहां पर मेसनिंग करना होता है या फि को जैसे मैं ना बताया इस फारे थ्रोड होने के कारेंड में जब हम लोग एक जोब को टाइट करते तो दोनों जो आटमेटिकली टाइट होता है और यह जो जोब है यह सेंटर में ही टाइट होता है इसलिए हम लोग एसेंट्रिक जोब इसमें नहीं कर सकते हैं चलिए आत more gripping power but यह independent होने के कारेंट में हम लोग चारों को tight कर सकते अच्छी तरीका से इसलिए इसमें gripping power बहुत ज्यादा है more depth up cut can be given इसमें हम लोग depth up cut बहुत ज्यादा दे सकते बहुत ज्यादा मतलब हाथी जैसा नहीं थ्री जोग के मुकाबले ज्यादा depth up cut दे सकते हैं heavier job can be turn इसमें हम लोग कोई भारी भरकम जोब कोई भी हैबी जोब इसमें हम लोग अराम से turning कर सकते हैं फोर्जोचोक में work piece can be set for eccentric turning इसमें कोई भी irregular set job हम लोग इसमें turning कर सकते हैं जैसे कि फ्री जोचोक में हम लोग केवल triangular job cylindrical soft या फिर hexagonal job यही सब कर सकते हैं वह भी सेंटर में हैं बट फोर्जोचोक में क्या है कि कोई भी irregular set या फिर इसक्वाइर हो पेंटागोन हो किसी भी तरह का job हम लोग फोर्जोचोक में लगा सकते हैं कोई फ्लैंग में अगर साइड में drill हो या फिर कोई साथ कोई सेंटर करना हो तो इसमें हम लोग फोर्जोचोक में कर सकते हैं तो यह रहा difference थ्री जोचोक और फोर्जोचोक में अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर लाइक करें अपने दोस्तों के साथ जरूर करें और जो भी न्यू मेंबर्स आएं उन्हें उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दें न्यू अपडेट्स के लिए अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर लाइक करें चले दोस्तों मिलते हैं